हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पिछले वीडियो में हमने आप सभी को वर्गमूल ज्ञात करना सिखाया था। इस वीडियो में हम आप सभी को कुछ पूर्ण घन संख्याओं का घनमूल कैसे ज्ञात किया जाएगा उसको सिखाएँगे। तो सबसे पहले ये जान लें कि घनमूल या घन क्या होता है। तो कोई संख्या अगर दी गई है, मान लीजिए एक संख्या हमारी दो है, इसको अगर इसमें दो बार तीन बार गुणा करें, दो गुणे दो गुणे दो, अगर इस संख्या को हम तीन बार गुणा करते हैं तो जो संख्या प्राप्त होती है, यानी ये संख्या हमारी आठ प्राप्त होगी। तो आठ ये जो दी गई संख्या दो है, इसका घन कहलाता है, अर्थात दो का घन आठ, यानी दो का घन ये इसको हम आठ पढ़ेंगे। अब इसी को हम आठ का घनमूल दो के बराबर पढ़ेंगे, या इसको हम इस तरीके से दो बराबर, ये सॉरी ये दो है, दो को हम एक चिन्ह के रूप में इस तरीके से यहाँ जैसे वर्गमूल लिखते हैं उसी तरीके से इसको हम घनमूल पढ़ते हैं, यानी आठ का घनमूल दो हुआ। तो इस तरीके से अगर किसी संख्या में उसी संख्या का तीन बार गुणा किया जाए, प्राप्त संख्या उसका घन कहलाती है और उस संख्या को उस प्राप्त संख्या का घनमूल कहते हैं। अब आइए जो सवाल हमारे दिए गए हैं इनका हम घनमूल कैसे ज्ञात करेंगे। तो घनमूल ज्ञात करने की विधि है अभाज्य गुणनखंड विधि। अभाज्य गुणनखंड विधि, अभाज्य गुणन खंड खंड विधि। तो इस विधि से हम किसी संख्या का गुणनखंड कैसे ज्ञात करेंगे, आइए हम आप सभी को सिखाते हैं। यहाँ पर हमारी संख्या दी गई है 216। तो 216 जो संख्या दी गई है इसका हम जैसे अभाज्य गुणनखंड करते हैं, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। यहाँ पर इकाई के स्थान पर छह है तो हम दो से काटेंगे इसको, दो से दो एक कम दो, अब यहाँ ये पूरा कट जाएगा तो यहाँ शून्य बढ़ाएंगे तब दो अठे सोलह लिखेंगे। यहाँ पर 216 में भाग देंगे तो जो भागफल होता है उसको यहाँ लिखते हैं। फिर अब दो से इसको भी भाग देंगे, दो पचे दस, दो चौके आठ। फिर यहाँ पर दो से इसको भाग देंगे, दो दूनी चार और दो सते चौदह। अब यहाँ सत्ताईस आ गया, अब दो से ये नहीं कटेगा, इसको तीन से अब काटेंगे, तीन नौ सत्ताईस और तीन तिहाई नौ, फिर तीन एक कम तीन। इस तरीके से तब तक हम भाग देते जाते हैं जब तक यहाँ एक नहीं आ जाता। अब ये जो संख्याएं आई हैं हमारी, अर्थात दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो इन संख्याओं को हम तीन तीन के समूह बनाते हैं। जैसे वर्गमूल बनाते समय दो दो का समूह बनाते थे, उसी तरीके से इसमें से तीन तीन का समूह बनाते हैं। यहाँ तीन तीन का समूह बन गया। तो अब हम जो हमारी संख्या दी गई है 216, यानी 216, ये इसका घनमूल निकालना है तो इस चिन्ह के अंदर लिखते हैं। अब इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, यहाँ पर ये इसको अंदर लिख देंगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, ये इसका घनमूल है। अब इनमें से हम तीन तीन का समूह बनाते हैं। तीन तीन के समूह में से एक संख्या को ले लेते हैं, यहाँ दो ले लेंगे और इसमें से तीन ले लेंगे, इनका गुणा कर देंगे, जो गुणनफल होगा तीन दूनी छः, यही दी गई संख्या का घनमूल कहलाता है। अर्थात 216 का घनमूल छः प्राप्त हुआ, यही इसका आंसर है। तो इस तरीके से हम अभाज्य गुणनखंड विधि से कोई भी संख्या दी गई हो उसका घनमूल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, जैसे क्यूब रूट यानी 216, 216 का घनमूल ये हमारा छः प्राप्त हुआ। अब इसको 216 को हम लिख सकते हैं छः का घन, यानी छः का घन 216 हुआ और 216 का घनमूल छः हुआ। इस तरीके से हम घन और घनमूल को आप समझ सकते हैं कि घन क्या होता है और घनमूल क्या होता है। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमारा है 1728 का घनमूल ज्ञात करना है। ये दूसरा सवाल है। दूसरा सवाल 1728, यहाँ पर 1728 है, इसका घनमूल ज्ञात करना है हमें। यानी इसको हम जब क्यूब रूट इस चिन्ह के अंदर लिखते हैं, इसका मतलब इसका घनमूल ज्ञात करना होता है। अब हम इसका भी अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम 1728 का 1728 का जब अभाज्य गुणनखंड करेंगे इस ढंग से, यहाँ पर देख रहे हैं इकाई के स्थान पर दो है, आठ है, तो इसको दो से काटेंगे, दो अठे सोलह, एक सत्रह, दो छक बारह और दो चौके आठ हुआ। अब यहाँ फिर दो से काटेंगे, दो चौके आठ, दो तिहाई छः, दो दूनी चार, फिर दो से काटेंगे, दो दूनी चार, दो एक कम दो, दो छक बारह। अब यहाँ दो सौ सोलह आ गया। अब दो सौ सोलह देख रहे हैं छः का घनमूल था, तो यहाँ हम सीधे इसको छः से काट सकते हैं। अगर हमें बीस तक की संख्याओं का घन और उनका घनमूल ज्ञात है तो बहुत ही आसानी से इसको किया जा सकता है। अब यहाँ पर हम छः तिरिक अठारह लिख देंगे, छः चाक छत्तीस हो जाएगा। फिर यहाँ फिर छः से भाग देंगे, छः चाक छत्तीस, फिर छः से छः एक कम छः। तो इस तरीके से हम अगर भाग करते समय कोई ऐसी संख्या आ गई जिसका घनमूल हमें ज्ञात है तो हम यहाँ डायरेक्ट उसको काट सकते हैं। तो इस तरीके से जो हमारा एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस है, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस करड़ी में एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस, इसका घनमूल ज्ञात करना है तो इसको लिखेंगे क्यूब रूट, यहाँ पर दो गुणे दो दो गुणे दो गुणे दो गुणे छः गुणे छः गुणे छः। अब हमने बताया कि इनमें से जो तीन तीन का समूह बना हुआ है, इनमें से एक एक संख्या को ले लेते हैं, दो गुणे छः यहाँ ले लेंगे। अब यहाँ पर दो गुणे छः गुणा कर लेंगे तो ये बारह आ जाएगा हमारा। इस तरीके से जो एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस है, इसका घनमूल बारह आ गया, यही हमारा आंसर है। तो इस तरीके से हम करड़ी में क्यूब रूट सत्रह सौ अट्ठाईस, क्यूब रूट यानी एक एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस का घनमूल ये हमारा बारह हो गया। अब इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस ये बारह का घन होगा, बारह का घन होगा। तो चाहे हम बारह का घन कहें इस एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस या एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस का घनमूल कहें बारह, यही हमारा आंसर होगा। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमारा है दो हज़ार एक सौ सत्तानवे, ये तीसरा सवाल है। दो हज़ार एक सौ सत्तानवे का घनमूल ज्ञात करना, दो हज़ार एक सौ सत्तानवे इसका घनमूल ज्ञात करना है। अब इसको हम देख रहे हैं कि ये दस तक की संख्याओं से किसी से नहीं कटेगा, ग्यारह से भी नहीं कटेगा, इसको हम तेरह से काटेंगे अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करते समय। अब यहाँ तेरह से इसको जब काटेंगे तो ये हो जाएगा तेरह एकम तेरह और आठ इक्कीस नवासी, तेरह छाक अठहत्तर होगा, तेरह छाक अठहत्तर और एक सौ सत्रह होगा, तेरह नवैया एक सौ सत्रह। और फिर तेरह से इसको काटेंगे, तेरह एकम तेरह, तेरह तिया उनतालीस, फिर तेरह से काटेंगे, तेरह एकम तेरह। तो अब इस तरीके से ये हमारी जो संख्या है यानी दो हज़ार एक सौ सत्तानवे का घनमूल, ये अब इसको हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में हमने लिख दिया कि तेरह गुणे तेरह गुणे तेरह। अब यहाँ तीन लिख देंगे। अब इन तीन जोड़े, तीन समूहों में से तीन के समूह से एक समूह को बाहर कर लेंगे एक संख्या को, तो जो संख्या हमारी तेरह आई यही दी गई संख्या का घनमूल है, यही इसका आंसर होगा। तो इस तरीके से किसी भी संख्या का हम अभाज्य गुणनखंड विधि से आसानी से उसका घनमूल ज्ञात कर सकते हैं। आशा करता हूं कि अब आप सभी अब अभाज्य गुणनखंड विधि से घनमूल ज्ञात करना सीख गए होंगे। कभी-कभी इस तरीके के सवाल भी पूछे जाते हैं कि कोई संख्या पूर्ण घन संख्या नहीं होती है, तो पूछा जाता है कि उसमें किस संख्या से गुणा करें कि पूर्ण घन संख्या हो जाए। तो अब हम किसी संख्या का पूर्ण घन संख्या में कैसे बदलेंगे, तो गुणा करके और भाग करके हम उसको पूर्ण घन संख्या में बदल देते हैं। यहाँ पर देखिए एक उदाहरण है, बत्तीस में किस संख्या से गुणा करें कि गुणनफल पूर्ण घन हो जाए। तो हम जानते हैं कि सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण घन संख्याएं नहीं होती हैं, इसलिए उसमें किसी संख्या से गुणा किया जाता है तो वही पूर्ण घन संख्याएं हो जाती हैं।
तो ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं। यहाँ बत्तीस है, इसका जब अभाज्य गुणनखंड करेंगे, दो यहाँ पर सोलह आएगा, फिर दो यहाँ आठ आएगा, फिर यहाँ दो दो चौके आठ, फिर यहाँ दो दो दूनी चार, फिर यहाँ दो आएगा, दो एक कम दो। तो यहाँ पर जो बत्तीस आया है, यहाँ देख रहे हैं तीन तीन का समूह एक दो का है, फिर यहाँ समूह में नहीं है। तो बत्तीस हमारा, इसको हम लिखेंगे कि दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। अब यहाँ जिस संख्या का तीन के समूह में नहीं रहता है, यहाँ देख रहे हैं कि एक दो बाकी है यहाँ समूह, तीन का समूह बनाने के लिए, इसलिए हम अगर इसमें दो से गुणा कर दें तो यह पूर्ण घन संख्या के रूप में हो जाएगा। अब इधर भी ये दो से गुणा हो जाएगा तो ये हमारा चौंसठ हो जाएगा। अब चौंसठ ही जो है पूर्ण घन संख्या है। अब इसका जब घनमूल निकालेंगे तो यहाँ इन दो दो के समूह में से दो गुणे दो लिख देंगे और ये हमारा चार आ जाएगा। तो इस तरीके से अगर कोई संख्या है उसको पूर्ण घन संख्या में बदलना है तो उसका हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे और तीन तीन के समूह में ले लेंगे। जिस संख्या का तीन के समूह में नहीं रहता है उसी से गुणा करते हैं तो वो पूर्ण घन संख्या हो जाती है। अब आइए एक और संख्या लेते हैं। जैसे हमारी संख्या है 121। अगर कहा जाए कि 121 में किस संख्या से गुणा करें कि गुणनफल पूर्ण घन संख्या हो जाए, तो 121 का हम जब अभाज्य गुणनखंड करेंगे, यहाँ पर ग्यारह होगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, फिर यहाँ पर ग्यारह होगा, ग्यारह एकम ग्यारह, तो 121 बराबर ग्यारह गुणे ग्यारह होगा। अब यहाँ देख रहे हैं कि अगर हम एक ग्यारह से इसमें गुणा कर दें तो यह पूर्ण घन संख्या के रूप में हो जाएगी। तो इसका तीन का समूह नहीं है, इसलिए हम इसमें अगर ग्यारह से गुणा कर दें तो ये हमारा 121 में भी ग्यारह से गुणा हो जाएगा। तो ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, एक तेईस, ग्यारह कम ग्यारह दो तेरह, तो तेरह सौ इकतीस ये हमारा आ जाएगा। अब तेरह सौ इकतीस ये ग्यारह का घन होगा। तो इस तरीके से हम अभाज्य गुणनखंड करके किसी भी संख्या में गुणा करके हम उसको पूर्ण घन संख्या के रूप में बदल सकते हैं। अब आइए देखते हैं कि भाग द्वारा कैसे हम पूर्ण घन में बदलते हैं। अब ये रहा हमारा अगला सवाल, दो हजार छियानवे में किस संख्या से भाग दें कि भागफल पूर्ण घन हो जाए। तो इसको भी हम सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे। दो हजार छियानवे, इसका हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो यहाँ दो से काटेंगे इसको, दो एक कम दो, दो शून्य, दो चौके आठ, दो अठे सोलह। फिर इसको काटते जाते हैं हम दो से, दो पचे दस और दो दूनी चार, दो चौके आठ। फिर दो से काटेंगे, दो दूनी चार, दो छक बारह, दो दूनी चार।
दो इक्कम दो दो तिहाई छः, दो इक्कम दो। अब यहाँ एक सौ इकतीस है, एक सौ इकतीस देखिए किससे कटता है। अब यहाँ एक सौ इकतीस अभाज्य संख्या है तो इसको हम एक सौ इकतीस इस तरीके से काट देंगे, यहाँ एक आ जाएगा। अब यहाँ ये हमारा दो हज़ार छियानवे जो होगा, दो हज़ार छियानवे बराबर दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे एक सौ इकतीस यहाँ पर। अब यहाँ देख रहे हैं कि तीन का एक समूह ये बन गया है और इन दोनों संख्याओं का समूह तीन का नहीं बना है, इसलिए हम दो गुणे एक सौ इकतीस यानी दो एक, दो गुणे एक सौ इकतीस बराबर दो एक कम दो दो तिहाई छः और दो एक कम दो दो सौ बासठ यही हमारा आंसर होगा। इससे अगर भाग दे दें तो ये संख्या हमारी पूर्ण घन संख्या हो जाएगी। इससे अगर भाग देंगे तो ये आठ आ जाएगा, आठ हमारी पूर्ण घन संख्या होगी। तो इस तरीके से हम अगर किसी भी संख्या में ये कहा जाए कितने से भाग दें कि वो भागफल पूर्ण घन हो जाए तो इस तरीके से हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। जिस संख्या का तीन तीन का समूह नहीं बनता है, उसी संख्या से गुणा करने पर वो हमारा आंसर आ जाता है। तो आशा करता हूँ कि ये भी सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से आज हमने आप सभी को घन और घनमूल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवालों को हल करना सिखाने का प्रयास किया। आशा करता हूँ कि ये सभी सवाल आपकी समझ में आ गए होंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।